आपने अपने फ़ोन से गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे टाइप करना है drive dot Google dot com, उसे सर्च करना है। Drive dot Google dot com search करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह की स्क्रीन शो होगी। दोस्तों, जब आप drive dot Google dot com में एंटर करते हो तो आपको कहीं पे भी प्लस का साइन नहीं मिलता। तो उसके लिए आपने क्या करना है, उसके लिए आपने अपने क्रोम के टॉप से क्लिक करना है और यहाँ पे डेस्कटॉप साइड पे क्लिक करना है। दोस्तों, वेबसाइट को डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट करने के बाद हमें यहाँ ऑप्शन मिलती है न्यू की, तो आपने न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपने मोर पे क्लिक करना है। मोर पे क्लिक करने के बाद Google forms पे क्लिक करना है। जैसे ही आप Google forms पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले ऑप्शन मिलती है कस्टमाइज थीम की। अगर आप कस्टमाइज थीम पे क्लिक करते हो तो आप यहाँ से अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने ऑफिस का हेडर चूज कर सकते हो। अगर आप कोई थीम यूज करना चाहते हो थीम भी यूज कर सकते हो। फोटोज पे क्लिक करते हो तो आप अपने फोन की फोटोज में भी चूज कर सकते हो। आफ्टर that अगर आप गूगल फॉर्म का कलर चेंज करना चाहते हो तो आप गूगल फॉर्म का कलर भी चेंज कर सकते हो। अगर आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो आप बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो। और उसके बाद अगर आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हो आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। उसके बाद आपने यहाँ पे अप्लाई करना है तो ये चेंजेस अप्लाई हो जाएंगी। आफ्टर that यहाँ पे ऑप्शन मिलती है, यहाँ से आप अपने फॉर्म का नेम चेंज कर सकते हो। जैसे आपने क्वेश्चन पेपर डालना है स्टूडेंट्स को तो आपने यहाँ पे लिखना है क्वेश्चन पेपर। थोड़े टाइम के बाद यहाँ पे जो नेम है वो भी चेंज हो जाएगा। आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो, क्लास का नेम भी डाल सकते हो। जैसे आपने नाइन्थ क्लास के लिए डालना है तो आप यहाँ पे डाल दोगे नाइन्थ क्लास। दोस्तों, उसके बाद ऑप्शन आती है क्वेश्चंस की। यहाँ पे आपने क्वेश्चन डालना है, जो भी आप क्वेश्चन डालना चाहते हो, जैसे what is the name of your teacher. दोस्तों, उसके बाद ऑप्शन आती है कि आप स्टूडेंट से किस फॉर्म में आंसर लेना चाहते हो, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आप शॉर्ट फॉर्म में लेना चाहते हो आप शॉर्ट फॉर्म पे क्लिक करना है। अगर आप पैराग्राफ के फॉर्म में लेना चाहते हो तो आप पैराग्राफ पे क्लिक करना है। अगर आप मल्टीपल चॉइस के थ्रू आंसर लेना चाहते हो तो आपने मल्टीपल चॉइस पे क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हो कि स्टूडेंट आपको कुछ राइट करके आपको कोई इमेज अपलोड करे तो आपने फाइल अपलोड पे क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पे मैं मल्टीपल चॉइस पे क्लिक करूंगा या मल्टीपल चॉइस पे क्लिक करने के बाद ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे ये ऑप्शन है वो चेंज हो जाएगी। जैसे मैं जहां डाला हूं मनदीप। और अगर आप नेक्स्ट ऑप्शन डालना चाहते हो तो आपने ऐड ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपने यहां भी नहीं क्लिक करना, आपने यहां भी नहीं क्लिक करना, आपने सेंटर में क्लिक करना है ऐड ऑप्शन पे। तो आप नेक्स्ट ऑप्शन फिल कर सकते हो। उसके बाद आप फिर से नेक्स्ट ऑप्शन फिल कर सकते हो।
आप यहाँ पे कितनी भी ऑप्शन डाल सकते हो, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। उसके बाद अगर आपको इमेज अटैच करना है तो आप इमेज भी अटैच कर सकते हो। अगर आप किसी ऑप्शन को रिमूव करना चाहते हो, आप किसी ऑप्शन को भी रिमूव कर सकते हो। तो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के नीचे ऑप्शन आएगी रिक्वायर्ड की। दोस्तों अगर आप रिक्वायर्ड को ऑन कर देते हो, इट मीन्स जितना टाइम स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर नहीं देगा उतना टाइम ये फॉर्म सबमिट नहीं होगा। अगर आप रिक्वायर्ड को ऑन कर देते हो ये मैंडेटरी हो जाएगा। दोस्तों अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन डालना चाहते हो तो आपने यहाँ पे क्लिक करके नेक्स्ट क्वेश्चन डालना है। और अगर आप किसी क्वेश्चन को इंपोर्ट करना चाहते हो, अगर आपके पास कोई Google form पड़ा है, आपके गूगल ड्राइव में कोई Google form ऑलरेडी पड़ा है, तो आप इंपोर्ट क्वेश्चन करके वहां से क्वेश्चन भी इंपोर्ट कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन आई है ऐड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन की, आफ्टर that add image की, उसके बाद ऐड वीडियो की, उसके बाद ऑप्शन आ रही है ऐड सेक्शन की। उसके बाद अगर आप नेक्स्ट पेज शुरू करना चाहते हो तो आपने ऐड सेक्शन पे क्लिक करना है, यहाँ से नेक्स्ट पेज स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पे जैसे आपने लिखना है पार्ट टू या पार्ट फर्स्ट, कुछ भी आप लिखना है ना, यहाँ पे आपने डिस्क्रिप्शन डाल देनी है। और, और उसके बाद अगर आप कोई क्वेश्चन डालना चाहते हो तो आपने ऐड क्वेश्चन पे क्लिक करना है। जब आप ऐड क्वेश्चन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे क्वेश्चन की ऑप्शन आ जाएगी। आफ्टर दैट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप किसी अदर लैंग्वेज में लिखना चाहते हो, राइट करना चाहते हो, तो आपने अपने कीबोर्ड को लॉन्ग प्रेस करना है। आपने अपने कीबोर्ड में जितनी भी लैंग्वेज सेलेक्ट की हुई है यहाँ पे सारी लैंग्वेज शो हो जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करूंगा तो दोस्तों यहाँ पे हिंदी राइट हो रही है। आफ्टर दैट अगर मैं यहाँ पे कोई अदर लैंग्वेज लाइक मैं यहाँ पे पंजाबी सेलेक्ट कर रहा हूँ तो दोस्तों यहाँ पे पंजाबी भी राइट हो रही है। आप किसी भी लैंग्वेज को जो भी आपने अपने कीबोर्ड में चूज की हुई है, आप किसी भी लैंग्वेज के थ्रू यहाँ पे राइट कर सकते हो। आफ्टर दैट वही ऑप्शन आ रही हैं मल्टीपल चॉइस की, जो मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता दी हैं। दोस्तों उसके बाद अगर आप अपने क्वेश्चन पेपर का प्रीव्यू देखना चाहते हो तो आपने थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे आप अपने क्वेश्चन पेपर का प्रीव्यू देख सकते हो कि क्वेश्चन पेपर कैसा शो होगा। और फिर से उसी टैब में जाने के लिए आपने यहाँ पे क्लिक करना है, आप पहले वाले टैब में चले जाओगे। आफ्टर दैट आपने सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगी कलेक्ट ईमेल एड्रेस। दोस्तों अगर आप कलेक्ट ईमेल एड्रेस को टिक करते हो तो स्टूडेंट के लिए यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालना जरूरी हो जाएगा जब वो क्वेश्चन पेपर फिल करेगा। विदाउट ईमेल एड्रेस डाले वो अपना क्वेश्चन पेपर सबमिट नहीं कर पाएगा। आफ्टर दैट आपने सेटिंग को सेव कर देना है। अगर आप फॉर्म को सेंड करना चाहते हो तो आपने यहाँ सेंड पे क्लिक करना है। दोस्तों अगर आप ईमेल के थ्रू लिंक सेंड करना चाहते हो तो आपने यहाँ पे ईमेल डाल देनी है। और अगर आप दो या तीन या चार पांच कितनी भी ईमेल डाल रहे हैं तो आप में तो आपने ईमेल को सेपरेट करने के लिए बीच में कॉमा डाल देना है। दोस्तों अगर आप ईमेल में ही क्वेश्चन पेपर डालना चाहते हो तो आपने इंक्लूड फॉर्म इन ईमेल पे क्लिक करना है। आफ्टर दैट अगर आप लिंक को डायरेक्ट शेयर करना चाहते हो, किसी और, और सोर्स के थ्रू शेयर करना चाहते हो like WhatsApp, Telegram, any other source के थ्रू, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। और अगर आप लिंक को शॉर्ट करना चाहते हो तो आपने शॉर्ट लिंक पे क्लिक करना है और इसे कॉपी करके पेस्ट कर देना है, जैसे आप व्हाट्सएप, टेलीग्राम कहीं पे भी।
दोस्तों आफ्टर दैट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप देखना चाहते हो कि आपका जो फॉर्म है वो कहाँ पे सेव हुआ है तो आपने गूगल ड्राइव में जाना है। तो आपको गूगल ड्राइव में आपका जो फॉर्म है वो शो होगा। यहाँ पे जैसे मैंने डाला है क्वेश्चन पेपर, तो यहाँ पे डेट भी आ रही है एडिट टुडे। आपने यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे शेयर की ऑप्शन मिलती है, ओपन विद की ऑप्शन मिलती है, गेट शेयर विद लिंक की मिलती है, शो लोकेशन की मिलती है, add shortcut to drive, move to, add to start, rename. अगर आप रीनेम करके सेंड करना चाहते हो तो आप बाद में यहाँ से रीनेम करके भी सेंड कर सकते हो।